असलों दूस्ट रख यह अब तारे पसेंट अमीदे कि आप सब्सक्राइब ठीक होंगे हमने जनल केमेस्ट्री के अंदर लेंगे जाब केमेस्ट्री टापिक कवर किया था ठीक है इसका कुछ पोर्शन रहा हुआ है इसके अंदर हमने डालता से टामेक त्योरी पड़ी थी होता ठीक है आज हम पढ़ेंगे आइंस के बारे में कि आइंस बनते केते हैं उसे और उनकी बार्णिंग क्या होती है ठीक है आप लोगों को मैंने बताया था कि बार्णिंग वाले चेप्टर में मैंने पड़ाया था कि बार्णिंग जो होती है वो दो किसम यह होती है ठीक कर डूसरी हैं एक कोहिले का मतलब होता है कि उसके अंदर क्या करते हैं अपने इलक्टराण शियर करते हैं और आयंड से होते हैं उसके अंदर क्या आता है इलेक्टराण शियर 오늘도 अपना दे देता यहां ले लेता है किसी से ठीक है तो हम आ जाते हैं कि आयन जो है पाजिट चार्ज होती है आयन के उपर नेगेटर चार्ज भी होती है जैसा कि यहां पर देख रहे हैं कि सोडियम है ते सोडियम मेटर में ठीक है उसके जो वैलंस शेल है जो वाइड में नजर आ रहा है यह व इसके पस अपने इतरी है नहीं है ठीक है तो ये क्या रहे है यह कि अपना स्बेक्धित जोदेखे छार है कि खुद भी यह यह है र्यों ख़द बहुत प्डूर्णों क्टेगा और यह किके on तरही है और यहां पर पो जाबए कि चार्ज कम्हां जाए है जो प्रोटावन है और पर पालते साज्च कम हो जाए जा橋 है जो इसंगे हूज घा जाएगी तो !!! यहां पर नेगेटाव चार्ज क्यों आ गः क्यूंक जातारीत नेगेटाव स But There यह पाजिटिव प्रोटान तो इसके पास थे अपने खुद के तब उसके ऊपर कोई चार्ज नहीं था जब इसके बाद एलेक्टरन आगया मतलब एक नेगेटिव और बढ़ गया तो इसके और आप जो ऊपर चार्ज आजएगा वो नेगेटिव आजाएगा ठीक है और यहा अलेकर के बनता है कंपाउंड गूंड बनता है जो नेदा मतलब यर्द हैं पर तरॉड नारन मेत बनाते हैं ठीक है और जो कौऌनर कंपाउंड हैं मतलब JIर फिटार और इनान मेटर मेर्स मिलक Garage स्मज़व इस में लेकरे अमक्टराइब दोन ये वहां वाम घर कुर्थ फौर्थ गुरूप तक क्या होते हैं वो मेटल होते हैं उसके बाद जो नान मेटल होते हैं वो फाइल से लेकर एड तक नान मेटल इलिमेंट होते हैं उसके बाद हम आजाते हैं केमिकल एक्वेशन के अंदर हम जितनी भी आपके एक्वेशन पढ़के आए हैं जो भी एक्व तो से ज्यादे डिफ्रेंट कमपांड मिलके एक नए कमपांड बनाते हैं ठीक है तो उसको हम कहते हैं कि यह जो किमिकल रियक्शन बना रहा है वो बन गया ठीक है यहां पर देख सकते हैं इत इस शाटन टाइप आफ एक्सपरेशन वेन देटम मॉलक्यूल और आयन इन वन से आफ से अरी गुरूप टुप वाम बदर समस्टर मिल के री गूरूप करके एक नया फंस्टर मना रहा है ठीक है तो यहां पर यह चीजा है समझ में आगी होंगे आपको ठीक है उसका बात बेलासिक एक्वेशन यहां पर एक्वेशन होती है इनके पास नंबर आफ एटम्स होते हैं number of charges होती हैं तो इस side left hand side और right hand side दोनों के number of charges and number of atoms I am molecule हों वो सेम होने चाहिए ठीक है उसको हम balance करने के लिए हम क्या करते हैं उसको कहते है balance equation यह करते हो ठीक है balance chemical equation is indicated that the coefficient of a substance is same with molecules it's substance ठीक है we must be looking the number of atoms in the reaction and also the charges of substance number of atoms and charges को balance करवाते हैं ठीक है उसके बाद other information equation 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 there are information about the condition of a substance like solid look at gases जो conditions होती है वो solid होती है look at the gases होती है ठीक है आप लोगों अलग अलग है की अपनी conditions होती है ठीक है जैसे अब और बिलो दर एरो यह एरो है इसके अब बिलो देर इस इन्फरमिशन अबाउट कंडिशन अब दर रियक्शन सच चैज़ लेक्ट्र स्टेटिक इस फार हाँचन अब हीट है जब यह रियक्शन होता है ठीक है जब है इसको मतलब डिकंपोस करवाएं तो डिकंपोस करवाने के लिए हमने इसको क्या किया हीट दे यह जब हीट देते हैं तो यह हीट की नोटेशन है इसको हमने इतनी हीट दी है ठीक है और यह सी ए ओ और सी ओ टू में डिकम्पोज हो गया एक बात जैनली यहां में मता रहा हूं आप लोगों हमेशा याद होनी चाहिए कि यह कंपाउंड है ठीक है अगर इसको हम डिवाइड कर रहे हैं तो इसको क्या करे हैंगे हीट देंगे जितनी हीट इसने डिवाइड होने में अलग होने में ली है अब इनको जब हम एड ऐड करेंगे तो अगरुक इसको करवा ना होगा हमें तो हम क्या करेंगे वहां पर हीट उतनी उसमें से रिमूव कर देंगे तो यह हमारा ऐसे रियक्शन हो जागा यहां पर इस्टेट बताएगे यह सॉलड में सालड में और यह फिर सी ओटू केसे में होता है ठीक है उसके बाद इक्वेशन्स फार आयोनिक है आयोनिक रियक्शन ठीक है इसको हम इंशाल्ला कल डिसक्स करेंगे तेंक शुक्रिया